हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी क्लास सेवन्थ की मैथ्स की Worksheet 36, date is 16 February 2021 और आज का हमारा topic Practical Geometry construction of triangle यानी प्रायोगिक ज्यामिति त्रिभुज की रचना। ये तो हम पहले भी सीख चुके हैं, आज हम कर रहे हैं इसकी रिवीजन, यानी जो हम सीख चुके हैं उसको एक बार फिर से याद कर रहे हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं। It is given that lines L1 and L2 are parallel lines and line M is a transversal line. Fill in the blanks. कि यदि रेखा L1 तथा L2 दो समांतर रेखाएं हैं और रेखा M एक तिर्यक रेखा है तो रिक्त स्थान भरिए। तो अब हमारे पास ये हो गई हैं हमारी दो समांतर रेखाएं यानी हमारी दो पैरेलल लाइंस। तो ये पैरेलल लाइन L1 और ये हो गई L2 और ये है एक ट्रांसवर्सल यानी हमारी तिर्यक रेखा जो इसे क्या कर रही है, प्रतिच्छेद कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है दो डिफरेंट पॉइंट्स पे। अब इस फिगर को देखकर हमें जो फिलअप्स हैं ये करने हैं। सबसे पहले है एंगल 4 यानी ये एंगल और ये angle. Angle 4 is equal to angle 6 because angles are. अब ये दोनों एंगल इक्वल हैं, क्यों? क्योंकि ये हैं हमारे ऑल्टरनेट इंटीरियर अपोजिट एंगल्स। ये हमने सीखा था ना कि जो हमारे ऑल्टरनेट इंटीरियर अपोजिट एंगल्स होते हैं उनके मेजरमेंट इक्वल होते हैं, वो दोनों बराबर होते हैं। तो अब हम यहाँ हिंदी में क्या लिखेंगे, एकांतर अंतः अभिमुख कोण। तो ये कैसे कोण है हमारे, एक के अंतर पर और अभि अं-, अंतः मीन्स अंदर, अभिमुख एक दूसरे के विपरीत। तो ये एकांतर अंतः अभिमुख कोण है क्योंकि एक का मुख इधर है और एक का मुख इधर है। अब है एंगल 4 प्लस एंगल 5 कि ये दोनों जो कोण है, एंगल 4 ये वाला कोण और एंगल 5 यानी ये कोण, इन दोनों का योग क्या है, इन्हें प्लस करके क्या मिलेगा। तो आंसर क्या होगा हमारा, ये है 180 डिग्री। तो इनका क्या है, ये 180 डिग्री के बराबर होते हैं क्योंकि ये तिर्यक रेखा के एक ही ओर के कोण हैं, यानी angles on the same side of the transversal. Transversal के एक ही साइड पे है ना, दोनों ही हमारे लेफ्ट साइड पर हैं। नेक्स्ट है a pair of corresponding angle is, यानी एक संगत कोण का जोड़ा हमें ढूंढना है। तो संगत कोण तो हमारे बहुत सारे हैं यहाँ पर, तो हम यहाँ पर ले लेते हैं एंगल 2 और एंगल 6 को, हम ये ले सकते हैं ना, यानी हमारा हो गया एंगल 2 कॉमा एंगल 6, ये हमारे संगत कोण हो गए। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, जैसे एंगल 3 और एंगल 7 जो है, क्योंकि ये एक ही स्थान पर एक ही पोजीशन पे, सेम टाइप की पोजीशन पे है ना, ये भी रेखा के नीचे है और दाएँ स्थान पर है, ये भी लाइन के नीचे है, राइट हैंड साइड पे है। तो एंगल 3 एंगल 7 जो है ये भी हमारा एक क्या हो सकता है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर यानी संगत कोण का जोड़ा।
अब नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है some important properties related to a triangle और हमें यहाँ एक ट्राइंगल दिया हुआ है, राइट एंगल ट्राइंगल, यानी एक त्रिभुज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण गुण, और इसमें हमें समकोण त्रिभुज ए सी बी दिया हुआ है। समकोण त्रिभुज का मतलब यानी जिसमें एक कोण जो है हमारा 90 डिग्री का होगा, यानी ये देखो ये सी पर हमारा 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, इसलिए ये एक राइट एंगल्ड ट्राइंगल है, समकोण त्रिभुज है। अब यहाँ पर angle A plus angle B plus angle C, तो हमें पता है त्रिभुज के तीनों कोणों का योग यानी sum of the interior angles of a triangle is क्या होता है उनका योग 180 डिग्री यानी 180 डिग्री। तो यहाँ हमारा आंसर क्या आ जाएगा 180 डिग्रीज। फिर है A square plus B square, यानी ये जो हमारी साइड है ए और ये जो बी है, इनका जो वर्ग है, इनका स्क्वायर्स जो है, उनका सम, उनका योग जो है वो किसके इक्वल होगा। अब 90 डिग्री के अपोजिट ये है हमारा हाइपोटेनस यानी कर्ण, तो कर्ण के वर्ग के बराबर होगा यानी सी स्क्वायर। तो यहाँ हमारे क्या आंसर आ जाएगा सी स्क्वायर। फिर ए प्लस बी, अब फिर ब्लैंक और सी, तो ए प्लस बी, तो हमें ये भी पता है कि हमारा कोई भी ट्रायंगल या त्रिभुज तभी संभव है जब उसकी दो भुजाओं का योग यानी उसकी दो जो साइड्स हैं उनका सम जो है वो थर्ड साइड से ज़्यादा होना चाहिए। तो it means कि ए और बी इन दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो इनका जो सम है वो सी से ज़्यादा होना चाहिए, यानी greater than C, A plus B is greater than C. अब आ जाते हैं next. Anika constructed the triangle, triangle L M N, right angled at M, given that L N is equal to 5 centimeter and M N is equal to 3 centimeter. Each step on different sheets and now she mixed the sequence. Can you help her to arrange the construction step in the correct sequence? अब अनिका ने क्या किया, एक त्रिभुज की रचना की जो एम पर समकोण है, एल एन 5 सेंटीमीटर और एम एन 3 सेंटीमीटर है। अब उसने प्रत्येक चरण को अलग शीट पर बनाया, पर गलती से क्या किया, शीट मिक्स हो गई और उससे शीट का क्रम बदल गया। तो अब हमें क्या करना है, अनिका की हेल्प करनी है कि वो उन्हें सही क्रम में लगा सकें। तो करें उसकी हेल्प। अब सबसे पहले हमें पता है जब भी हम कंस्ट्रक्शन करते हैं तो सबसे पहले हम बनाते हैं बेस यानी आधार। तो ये हो गया हमारा एम एन, यानी ये हुई हमारी नंबर 1 शीट। उसके बाद एम पर हमारे पास क्या है, 90 डिग्री का angle, right angle at M है ना, तो हम एम पे 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। तो ये आ गया हमारा सेकंड स्टेप यानी शीट 2। फिर एम एन जो है उसकी लेंथ दी हुई है 3 सेंटीमीटर, यानी हम एम पे रखकर एन पे 3 सेंटीमीटर की आर्क लगाएंगे। तो ये आ गई हमारी शीट 3।
और फिर क्या करेंगे, हम एन को एल से ज्वाइन कर देंगे, जो हमने चाप लगाई है, आर्क लगाई है, उसको जोड़ देंगे। तो ये हो गई शीट चार, यानी हमारी शीट फोर। और लास्ट में ये पूरा हमारा क्या बन गया, ट्रायंगल यानी त्रिभुज जो हमें चाहिए था। तो ये हो गया हमारा स्टेप फाइव यानी शीट पाँच। लगा दिया हमने इसे क्रम में। अब देखते हैं आगे और क्या है। अब है लेट्स प्रैक्टिस, यानी अब जो हमने रिवाइज किया उसी को और पक्का करने के लिए हम क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। तो अब सबसे पहला क्या है, in which of the following case a unique triangle can be drawn and write the why और why not, कि निम्न में से किस अद्वितीय त्रिभुज को खींचा जा सकता है और उसका कारण भी लिखना है क्यों और क्यों नहीं। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है, construct triangle ABC given that AB 4 centimetre, BC 8 centimetre and CA is equal to 3 centimetre. कि एक त्रिभुज की रचना करनी है जिसमें AB चार, BC आठ और CA तीन सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर हम ये देखने के लिए कि त्रिभुज की रचना हो सकती है कि नहीं, वो ट्रायंगल बनेगा कि नहीं, हम यूज़ करते हैं हमारी प्रॉपर्टीज़ ऑफ ट्रायंगल यानी त्रिभुज के गुण। तो सबसे पहली चीज़, अब हमें साइड्स दी हुई है तो हम इन भुजाओं का ही गुण ले लेते हैं। तो यहाँ पर अब हम ध्यान से देखें, हम ए बी यानी फोर और सी ए यानी थ्री, इन दोनों को ऐड करें तो इनका सम क्या आ रहा है, वो है एट से कम। और हमें पता है कि कोई भी ट्रायंगल कब बन सकता है, जब उसकी दो साइड्स यानी दो भुजाओं का जो योग है वो थर्ड साइड से ज़्यादा होना चाहिए। पर ये तो क्या आ रहा है, कम आ रहा है, तो ये त्रिभुज बन सकता है क्या? क्या हम ये ट्रायंगल बना पाएंगे? नो। तो यहाँ आंसर आ गया नो, यानी हमारा हो गया नहीं। तो यहाँ त्रिभुज नहीं बनेगा क्योंकि हमने रीज़न दे दिया कि दो साइड्स का सम जो है वो तीसरी साइड से कम है। नेक्स्ट है construct triangle X Y Z given that X Y six centimetre, angle X ninety और एंगल वाई वन ट्वेंटी डिग्री। कि त्रिभुज एक्स वाई जेड की रचना करें जब एक्स वाई छः हो, ये नब्बे और वाई एक सौ बीस। अब यहाँ ध्यान से देखो, ये दोनों जो हमारे कोण हैं यानी एंगल्स जो हैं, अगर हम इन्हें जोड़ दें नाइन्टी प्लस वन ट्वेंटी तो ये कितना हो जाएगा, ये हो गया हमारा दो सौ दस यानी टू हंड्रेड टेन। और वो क्या है, वो तो हमारा एक सौ अस्सी से बहुत ज़्यादा है। और हमें पता है कि जो ट्रायंगल है त्रिभुज, उसके तीनों एंगल्स जो हैं उनका सम जो है वो वन एटी डिग्री होता है, यानी यहाँ पर हमारी क्या हो गए, सम से ज़्यादा हो गया, यानी ये भी पॉसिबल नहीं है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ भी, नो। और रीज़न क्या है, रीज़न हमारे पास ये रहा।
Construct triangle PQR such that PQ is equal to 6, P 60, R 30। त्रिभुज PQR की रचना कीजिए जबकि दिया है PQ बराबर 6 सेंटीमीटर, P 60 degree और R 30 degree. अब यहाँ भी हमें कोण दिए हुए हैं तो एंगल्स को जोड़ के देख लेते हैं। 60 प्लस 30, ये दो हमें दिए हुए हैं, इनका सम क्या आ गया 90 यानी 90 डिग्री, और ये किससे कम है, 180 से कम है, यानी यहाँ हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं, ट्रायंगल बन सकता है। तो यहाँ लिख देंगे हाँ, yes triangle can be form. है ना कितना आसान। बस हमें जो हमारा ट्रायंगल है त्रिभुज, उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं उसे ध्यान में रखना है और क्वेश्चंस को सॉल्व करते जाना है। तो ये है हमारी आज की वर्कशीट। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.